हेलो फ्रेंड्स, वायरल वीक में आप सभी का स्वागत है। मैं विवेक कुमार। चलिए आज डिस्कस करते हैं banknifty में आ, हमारी ट्रेडिंग स्ट्रेटजी क्या होनी चाहिए। लगभग दो तीन दिनों से मैं वीडियो नहीं बना रहा था, उसका कुछ कारण था। मैं एक परफेक्ट लेवल का लिए वेट कर रहा था कि कहाँ पे एक परफेक्ट लेवल मिलेगा जहाँ एक बड़ा टारगेट मिल सकता है, और एग्जैक्टली अब वो लेवल आ चुका है और यहाँ पे हमें एक बहुत बड़ा टारगेट डाउन साइड में फॉल की तरफ मिल सकता है। क्योंकि आप देखेंगे कि banknifty ने ब्रेकआउट दिया, ब्रेकआउट को बहुत अच्छे से सस्टेन भी किया। सस्टेन करने के बाद यहाँ पे एक डाउटफुल कैंडल बन चुका है। अब होगा क्या, हमारे पास स्टॉप लॉस बहुत छोटा मिल रहा है यहाँ पे सेल करने के लिए, क्योंकि अगर इस कैंडल का साइज़ देखेंगे तो ये बयालीस आठ सौ पैंसठ का हाई है लगाया इसने, और लो जो है बयालीस छः सौ एक का है, यानी दो सौ पैंसठ पॉइंट का एस एल है, ठीक है। और वो भी दो सौ पैंसठ पॉइंट का एस एल कब होगा, जब आ, सीधा आज banknifty बयालीस छः सौ के नीचे ओपन होता है तो। लेकिन किसी भी कंडीशन में अगर ये फ्लैट ओपनिंग होता है और फ्लैट ओपनिंग होने के बाद बयालीस छः सौ एक के नीचे आना शुरू होता है, या फिर वो हाई ब्रेक नहीं होता है और हाई के आसपास हमें सौ डेढ़ सौ पचास पॉइंट का स्टॉप लॉस अगर मिल रहा है तो हम वहाँ पे भी एक छोटा सा रिस्क लेके सेल कर सकते हैं, ठीक है। और सेल करेंगे तो हमें फिर नीचे बहुत बड़ा target at least forty one seven hundred का टारगेट तो हमें नीचे मिलेगा ही मिलेगा, यानी कि यहाँ से एक हज़ार पॉइंट हमें नीचे का टारगेट मिल सकता है विद सिर्फ सौ डेढ़ सौ मैक्सिमम दो सौ पॉइंट का स्टॉप लॉस के साथ। उससे ज़्यादा का स्टॉप लॉस रखने का कोई रिक्वायरमेंट भी नहीं है, ठीक है। तो वेट हमें करना है सिर्फ कि आज मार्केट ओपन कहाँ होता है। एक बार आवरली चार्ट पे हम लोग चलते हैं, उसके बाद मैं आपको क्लियरली बताता हूँ क्या है। तो आवरली चार्ट पे भी अगर आप देखेंगे तो यहाँ पे प्रॉपर, अ, कुछ ढंग का सस्टेनेबल हुआ नहीं है। मार्केट खुला था, काफ़ी अच्छा गया, लेकिन वो सस्टेन नहीं हुआ वहाँ पे। तो सिंपल सा फंडा है कि अब यहाँ पे हम सेल करने के लिए बहुत अच्छा जगह मिल रहा है यहाँ पे। सॉरी, सॉरी वीडियो इंटरप्ट हुआ था। तो यहाँ पे बहुत अच्छा पॉइंट मिल रहा है हमें सेलिंग के लिए, तो यहाँ पे हम सेल कर सकते हैं। और ये हमारा स्टॉप लॉस होना चाहिए, ये हाई, ठीक है। ये जो है बयालीस आठ सौ पचास, आठ सौ साठ, ये हमारा स्टॉप लॉस होगा। स्टॉप लॉस के साथ हम यहाँ पे ट्रेड कर सकते हैं। और नीचे की साइड में पहला टारगेट तो हमें ये मिल जाएगा बयालीस दो सौ छिहत्तर का। उसके बाद ये गैप फिल हो सकता है जो कि है आपका बयालीस एक सौ पचास का, एंड then इकतालीस सात सौ। ये कुछ टारगेट्स हैं जो नीचे की साइड आपको मिल सकते हैं। तो चलिए आज के वीडियो में इतना ही। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।